Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 15th of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 15 नवंबर 2021 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है DeepakYadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर The Hindu Newspaper मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है चिलिका लेक को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसके आसपास कौन-कौन से एरियाज है, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2008 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या था, in the context of Indian defence what is Dhruv. देखो, इंडियन डिफेंस के कॉन्टेक्स्ट में बहुत सारी चीज़ें आएंगी, चाहे वो बहुत सारे वेपन्स हो गए, चाहे वो डिफेंस व्हीकल्स हो गए। तो इंडियन डिफेंस के कॉन्टेक्स्ट में ध्रुव क्या है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। नीचे ऑप्शन दिए गए, ध्रुव क्या एक ये एयरक्राफ्ट कैरिंग वॉरशिप है, या फिर मिसाइल कैरिंग सबमरीन है, या फिर एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है, या फिर इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। इसका सही आंसर आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। ध्रुव के बारे में ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं, चाहो तो आप लोग टेलीग्राम पर सर्च करके देखना, टाइप करना ध्रुव, आपके सामने पूरा आर्टिकल वो आ जाएगा जो हमने पढ़ा था। ठीक है, तो ज़्यादातर मैं वही क्वेश्चन लाने की यहाँ पर कोशिश करता हूँ जो कि हम लोग पढ़ चुके हैं, प्लस उसके बाद वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी पूछे गए हैं। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है मैंने आप लोग को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी जाकर आप लोग इसको देख सकते हो। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल, एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है हमारे एग्जाम के लिए। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ हमारे सिलेबस में ये आर्टिकल कहाँ से रिलेट होगा। जैसा कि मैं हर बार ये करता हूँ कि आर्टिकल्स को सिलेबस से रिलेट करके हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। तो ये आर्टिकल जीएस पेपर 2 पॉलिटी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। जब आप पॉलिटी की किताब पढ़ोगे, लक्ष्मीकांत की किताब पढ़ोगे, तो वहाँ पर सीबीआई के बारे में पूरा चैप्टर दिया गया है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में चैप्टर दिया गया है। तो यहाँ पर सीबीआई और ईडी को लेकर एक नई न्यूज़ आ चुकी है। वो न्यूज़ क्या है?
जो सीबीआई और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के चीफ होते हैं या फिर हेड होते हैं, सीबीआई के अंदर आपको डायरेक्टर देखने को मिलेगा, तो जो चीफ होते हैं बेसिकली जो लीडर होते हैं सीबीआई और ईडी, ईडी के अंदर यानी कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के अंदर, इनका जो टेन्योर हुआ करता था ये दो साल तक सर्व करते थे, लेकिन अब इस टेन्योर को बढ़ा दिया गया है। अब इनका जो टेन्योर है वो पाँच साल का हुआ करेगा। ये एक नया बदलाव है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो ये सारी चीज़ें संडे में यहाँ पर देखने को मिली है। हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने इस ऑर्डिनेंस को प्रमुलगेट किया। देन उसके बाद जो हमारी सरकार है उन्होंने इस टेन्योर को एक्सटेंड कर दिया है, इस टेन्योर को बढ़ा दिया है। जो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के जो चीफ होंगे इनका जो टेन्योर है पहले दो साल हुआ करता था, नाउ अब दो साल से इनका टेन्योर पाँच साल का हुआ करेगा। ये हमारे पास इन्फॉर्मेशन आई है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये देखना है कि देखो हमने पहले भी जो टेन्योर वगैरह लेकर आए थे, सीबीआई के जो डायरेक्टर का टेन्योर वगैरह हुआ करता था वो सब एक अमेंडमेंट के थ्रू लाया गया था। आपको मालूम होगा Delhi special police establishment act 1946 है हमारे पास, इसके अंदर अमेंडमेंट करके सीबीआई के डायरेक्टर के पास टेन्योर दिया गया था। उसी की प्रकार से जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की पोस्ट है इसका जो टेन्योर लाया गया था वो उसको भी एक अमेंडमेंट करके ही लाया गया था और वो अमेंडमेंट था सेंट्रल विजिलेंस कमीशन एक्ट 2003। तो इसके बारे में आप लोग एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो, ज़्यादा कुछ खास चीज़ें नहीं है। जो खास चीज़ें थी वो हम लोगों ने यहाँ पर कवर कर ली हैं। नाउ अब आते हैं और भी मतलब इससे भी खास चीज़ों के ऊपर जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही, डायरेक्टली यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। सबसे पहले हम लोग सीबीआई के बारे में पढ़ने वाले हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाएगा। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन इसकी फुल फॉर्म है। सीबीआई को सबसे पहली बार सेटअप किया गया था 1963 में एक रिजोल्यूशन के थ्रू। वो जो रिजोल्यूशन है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का था, उसके थ्रू यहाँ पर इसको बनाया गया। नाउ आज के टाइम पर जो सीबीआई है वो कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, ध्यान रखना इसके बारे में, ministry of personnel public grievance and pensions के अंडर में आती है। ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी ने प्रीवियस ईयर में काफ़ी सारे पूछे हैं कि ये जो बॉडी है ये कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, ठीक है। पहली चीज़ ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। देन उसके बाद जो सीबीआई है इसको बनाया गया था एक रिकमेंडेशन के थ्रू। एक कमेटी थी जिसने रिकमेंड किया कि हाँ भाई हमारे पास सीबीआई होनी चाहिए, और वो कमेटी का नाम है संथनम कमेटी। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ये यहाँ पर करप्शन को रोकने के लिए कमेटी बनाई गई थी, इसी ने यहाँ पर रिकमेंड किया कि सीबीआई की, सीबीआई टाइप की हमारे पास एक बॉडी होनी चाहिए। सीबीआई आज के टाइम पर कोई स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ध्यान रखना। सीबीआई के पास में जो भी पावर्स आती हैं वो Delhi special police establishment act 1946 के थ्रू ही आती हैं, जो भी पावर्स होती हैं। सीबीआई आज के टाइम पर एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की, साथ ही साथ ये एक असिस्टेंस प्रोवाइड करवाता है, सपोर्ट देता है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को। इसके बारे में आप लोगों को एक आइडिया रखना है। सीबीआई को हेड करने के लिए यहाँ पर एक डायरेक्टर होता है, डायरेक्टर इसको पूरा हेड करता है। प्लस यहाँ पर सीबीआई के पास पूरी पावर्स हैं कि ये बहुत सारे ऑफेंसेस को इन्वेस्टिगेट कर सकता है, ठीक है। बहुत सारे जो एक तरीके से प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं, क्राइम्स देखने को मिलते हैं, उसको इन्वेस्टिगेट कर सकता है। लेकिन कौन-कौन से, जो कि 69 सेंट्रल लॉज के अंदर में आते हैं।
18 स्टेट एक्ट्स के अंडर में आते हैं और 231 ऑफेंसेस जो कि आईपीसी के अंडर में आते हैं। ऐसे गुना जो कि सेंट्रल लॉज में, स्टेट एक्ट्स में और आईपीसी के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। ये कितने कितने नंबरिंग है ये आपको दिख रहा होगा। तो इन सारे केसेस को सीबीआई हैंडल कर सकता है, सीबीआई इन्वेस्टिगेट कर सकता है, ये सीबीआई के पास पावर है। तो जैसे कि हम लोग डायरेक्टर के बारे में पढ़ रहे हैं तो आपको ये भी पता होना चाहिए सीबीआई के डायरेक्टर को कैसे अपॉइंट किया जाता है। तो जो डायरेक्टर होता है सीबीआई का as inspector general of police, ठीक है, यहाँ पर ये एक तरीके से इनको इनको अपॉइंट करने के लिए एक कमेटी बनाई जाती है। अब वो जो कमेटी है जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है वो बनाती है। आपको ध्यान रखना है सेंट्रल गवर्नमेंट उस कमेटी को बनाती है ताकि हम लोग एक सीबीआई को अपॉइंट कर सकें। अब वो जो कमेटी है उसके अंदर तीन मेंबर होते हैं, एक होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर चेयरमैन पर्सन होते हैं उस कमेटी के। देन उसके बाद ओपोजिशन जो लीडर होते हैं लोकसभा के वो देखने को मिलेंगे। देन उसके बाद जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं वो भी होते हैं। तो यहाँ पर इन तीन लोगों के थ्रू एक कमेटी बनाई जाती है। देन उसके बाद यहाँ पर किसी व्यक्ति को डायरेक्टर बनाया जाता है सीबीआई का। तो इसके बारे में आप लोग को इस ध्यान रखना है, ठीक है। देन उसके बाद और यहाँ पर कुछ खास चीज़ें ऐसी नहीं है जो कि इंपॉर्टेंट थी, मैंने आपको बता दी। हाँ, टेन्योर के बारे में चर्चा की गई है। तो टेन्योर सीबीआई का जो टेन्योर है ना वो बेसिकली दो साल का हुआ करता था, जो कि हमने सीवीसी एक्ट 2003 के अंदर लेकर आए थे। लेकिन अभी क्या है ना उस टेन्योर को बढ़ाया गया है, अब दो साल की बजाय पाँच साल का टेन्योर हुआ करेगा। तो ये एक छोटा सा अपडेट है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ये हमने सीबीआई के बारे में पढ़ा। अब दूसरा हम लोग एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में पढ़ेंगे जो कि ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, आ, सबसे पहली बात जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, आखिरकार ये क्या है, इसका काम क्या है, सब कुछ आपको जानने को मिलेगा। एक मल्टी डिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। इसका मेन काम क्या होता है, एक तरीके से जो भी हमारे इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं उनको रोकने का ये काम करता है। और ख़ास करना ये दो लॉज को मेंटेन करता है। एक लॉ है हमारा फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, ठीक है, जिसको हम लोग फेमा बोलते हैं। दूसरा है prevention of money laundering act, जिसको हम लोगों ने पीएमएलए बोला है। तो इन दोनों लॉज को लेकर ये चलता है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इन दोनों लॉज को अच्छे से इंप्लीमेंट करने के ऊपर फोकस रखता है हमारा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का अगर हम लोग इतिहास देखें तो लगभग यहाँ पर फर्स्ट मई 1956 के आसपास यहाँ पर एक एनफोर्समेंट यूनिट को बनाया गया था, ठीक है। और उसको लेकर हम लोग आगे चल रहे थे। पहले हमारे पास एक बॉडी हुआ करती थी फेरा, फेरा को बदल के फेमा किया गया था, आप लोगों को मालूम होना चाहिए, ठीक है, जो कि आज के टाइम पर फेमा आपको देखने को मिलेगा। देन उसके बाद जो हमने यूनिट बनाया था 1956 में, तो उस यूनिट का ही नाम बदल दिया गया बाद में 1957 के अंदर, और इस यूनिट का नाम रख के नाम बदल कर कर दिया गया एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। इसके बारे में आप लोग को ये दिख रहा होगा। देन उसके बाद आज के टाइम पर ये जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, इसका जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है ना बेसिकली वो ट्रांसफ़र कर दिया गया है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स से डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू की तरफ। जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है, जो हमारी रेवेन्यू मिनिस्ट्री है, वही यहाँ पर इस पूरे डिपार्टमेंट को देखती है, इस पूरे एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को देखती है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
और फिर उसके बाद यहाँ पर और चीज़ें क्या हैं, जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के पास क्या क्या पावर्स होती हैं, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। जो ये डायरेक्टरेट होता है ये दो लॉज को लागू करता है। मैंने आपको बताया दो लॉज कौन कौन से हैं, एक है फेमा एक्ट और एक है पी एम एल है, प्रिवेंशन मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, आपको ये देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो फेमा है बेसिकली ये क्या करता है, ये यहाँ पर इन्वेस्टिगेट करता है बहुत सारे जो भी यहाँ पर जो कि एक तरीके से क्राइम देखने को मिलेंगे फॉरेन एक्सचेंज को लेकर। तो उसी प्रकार से यहाँ पर इसका नाम भी है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। तो फॉरेन एक्सचेंज को मैनेज करने के लिए यहाँ पर ये काम करता है। देन उसके बाद जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है उसको रोकने के लिए काम करता है। मनी लॉन्ड्रिंग मतलब जो ब्लैक मनी है उसको वाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश की जाती है, फिर टेरर फाइनेंसिंग होती है, तो उन सबको रोकने का काम एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट करता है। तो इसके बारे में आप लोग एक आइडिया रख सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पर जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट होता है, यहाँ पर भी बहुत सारे जो है एक तरीके से लोगों को अपॉइंट किया जाता है। बेसिकली आपका देख, देख सकते हो जो यहाँ का जो डायरेक्टरेट है, यहाँ पे जो ऑफिसर्स हैं वो अलग अलग इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से लेकर आए जाते हैं, उनको रिक्रूट किया जाता है। जैसे कि कस्टम, सेंट्रल एक्साइज एजेंसी हो गया, उसके बाद इनकम टैक्स, पुलिस हो गया, और भी बहुत सारी एजेंसी से यहाँ पर लोगों को रिक्रूट किया जाता है। इसके बारे में आप लोगों को एक छोटा सा आइडिया होना चाहिए। प्लस यहाँ पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के पास और भी दूसरे फंक्शंस हैं, जैसे कि जो फ्यूजिटिव क्राइम्स होते हैं उनको भी रोकता है। मतलब कि मान लो भारत के अंदर किसी ने लोन लिया, पैसा लिया काफ़ी सारा, और पैसा लेने के बाद वो भाग गया, जैसे कि विजय माल्या वाला केस हो गया। ठीक है, इस प्रकार से बहुत सारे केसेस देखने को मिलते हैं जो फ्यूजिटिव्स होते हैं, जिनको हम लोग भगोड़ा बोलते हैं, तो यहाँ पर उनको रोकने का काम करता है। और ये सब रोकने का काम एक एक्ट के थ्रू किया जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट 2013। इसके बारे में आप लोग को एक छोटा सा आइडिया रखना है। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी प्रकार से यहाँ पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के पास पावर है कि वो जो है एक तरीके से जो हमारी स्मगलिंग एक्टिविटीज़ वगैरह होती हैं उनको भी रोके, स्मगलिंग वगैरह ना हो, खासकर फॉरेन एक्सचेंज की स्मगलिंग वगैरह ना हो, इसके ऊपर भी यहाँ पर ये फोकस रखता है। ये हुई हमारे एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की बात। तो दोनों के जो चीफ हैं उनके दो साल का टेन्योर हुआ करता था, नाउ अब इनका टेन्योर पाँच साल का हुआ करेगा। आई होप आपको ये आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो चुका है। ए टू जेड हमने इस आर्टिकल को कवर किया। देन उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगेन एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है GS paper three defence and security के पर्सपेक्टिव से, plus GS paper two international relations के पर्सपेक्टिव से। यहाँ पे बात की गई है एस फोर हंड्रेड सिस्टम की। हम लोग पिछले चार पाँच दिनों से डिस्कस कर रहे हैं भाई एस फोर हंड्रेड सिस्टम आने वाला है भारत के अंदर। नाउ इसकी डिलीवरी हो चुकी है शुरू, और शुरुआत में यहाँ पर जो रशिया है वो एस फोर हंड्रेड सिस्टम भारत में भेज रहा है। और एस फोर हंड्रेड सिस्टम का जो पहला डिवीज़न है वो बेसिकली इस साल एंड तक आने वाला है, तो 2021 के एंड तक पहला डिवीज़न हमारे पास आ जाएगा। और फिर उसके बाद यहाँ पर खतरा क्या है? खतरा यह है कि यूएस के सैंक्शंस हमारे ऊपर ना लग जाएं। यूएस का डर है कि यूएस का जो कार्टसा सैंक्शंस है, countering America's adversaries through sanctions act, ये यूएसए हमारे ऊपर ना लगा दे। ठीक है, ये आप लोग को पता होना चाहिए। एस फोर हंड्रेड सिस्टम कुछ इस प्रकार से आपको ये देखने को मिलता है। मैंने आप लोगों को काफ़ी बार इसके बारे में पढ़ा रखा है। कोई मिसाइल आ रही है दूसरी तरफ से तो उस मिसाइल को हवा में उड़ा देगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये एस फोर हंड्रेड सिस्टम हमारा काम करने वाला है। इंडिया को यहाँ पर पाँच ये सिस्टम मिलेंगे और ये जो डील है लगभग five point four three billion dollars के आसपास की डील है।
अप्रॉक्स 35 करोड़ के आसपास यहाँ पर ये डील्स आपको देखने को मिलेंगी। इसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है। देन उसके बाद एक और चीज़ यहाँ पर क्या है कि अभी जो रशियन प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, ये इंडिया में भी विजिट करेंगे अगले महीने, ठीक है। तो इंडिया विजिट भी करने वाले हैं और भी यहाँ पर एस फोर हंड्रेड सिस्टम भी आने वाला है। इससे कंसर्न यही पैदा होता है कि जो यूएस है, बेसिकली यूएस हमारे ऊपर ये सैंक्शंस ना लगा दे। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं, क्योंकि यहाँ पर देखो यूएस का ये रूल है, यूएस एक सैंक्शंस को लेकर चलता है जिसको हम लोग बोलते हैं काटसा सैंक्शंस, ठीक है। अगर कोई कंट्री रशिया से ये सिस्टम परचेस करती है या फिर और डिफेंस इक्विपमेंट्स को परचेस करती है तो यूएस क्या करता है, उन कंट्रीज़ के ऊपर जिसने रशिया से परचेस किया है उनके ऊपर ये सैंक्शंस लगाती है, ठीक है। तो पॉसिबिलिटी है कि भारत के ऊपर ये सैंक्शंस लग सकते हैं, क्योंकि यूएस के अंदर जो बहुत सारे लीडर्स हैं, सीनेटर लीडर्स हैं, एक्स ऑफिसर्स रह चुके हैं, उनका कहना यह है कि भारत के ऊपर ये सैंक्शन लगने चाहिए, क्योंकि अगर हमने भारत के ऊपर ये सैंक्शन नहीं लगाए तो आने वाले टाइम पर और भी कंट्रीज़ यहाँ पर S four hundred system purchase करती हुई नजर आएंगी। लेकिन अगर हम बच गए इस बार, इंडिया के ऊपर ये सैंक्शन नहीं लगे तो कभी नहीं लगने वाले, ये भी हम लोग को देखने को मिलेगा आगे, ठीक है। तो इसके बारे में आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। नाउ एक चीज़ और है, क्या यूएस ने पहले किसी के ऊपर सैंक्शन लगाए हैं? तो बिल्कुल चाइना के ऊपर ये सैंक्शन लगाए गए हैं, टर्की के ऊपर ये सैंक्शन लगाए गए हैं, ठीक है। आ, मतलब चाइना ने यहाँ पर परचेज़ किया था एस फोर हंड्रेड सिस्टम को, टर्की ने परचेज़ किया है, तो इन कंट्रीज़ के ऊपर भी ये सैंक्शंस लगाए हुए हैं, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, रशिया से ये जो सिस्टम इतने बड़े बड़े यहाँ पर इतने भारी भरकम सिस्टम है, ये आएंगे कैसे भारत? तो यहाँ पर इनको पार्ट्स में लाया जाएगा, ठीक है, अलग अलग पार्ट्स में लाया जाएगा। और होगा क्या, इसको एयरक्राफ्ट से लाया जाएगा, क्योंकि टर्की के अंदर भी एयरक्राफ्ट से यहाँ पर ये डिफेंस सिस्टम भेजे गए थे, तो यहाँ पर भी भारत में भी डिफेंस एयरक्राफ्ट से ही भेजे जाएंगे, रशियन एयरक्राफ्ट से। ये यहाँ पर पूरी पॉसिबिलिटी देखने को मिलेगी, इसके बारे में आपको आइडिया रखना है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट आर्टिकल में चर्चा की गई है, यहाँ पर एनवायरनमेंट को लेकर चर्चा की गई है। जो ये आर्टिकल है ये हमारा जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। बात की गई है कोल फेस डाउन। देखो कोल फेस डाउन जो है ये बिल्कुल सही रहेगा। देखो कोल एक फेस डाउन होता है और एक फेस आउट होता है, मतलब कोयले का जो आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं इसको कम कर देंगे, कम करते रहेंगे तो वो ज़्यादा सही रहेगा। अगर हम कोयले को एकदम से यहाँ पर आउट कर देंगे, अपने एनवायरनमेंट से ख़त्म कर देंगे, तो इससे जो आज के टाइम पर डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं जैसे कि चाइना, इंडिया हो गया, तो इन लोगों को काफ़ी बुरा इनके ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा अगर हम लोग कोल को डायरेक्टली फेस आउट करते हैं तो। इनफैक्ट आज के टाइम पर बड़ी से बड़ी कंट्रीज़ जो डेवलप्ड कंट्री है, चाहे वो यू एस ए क्यों ना हो, ये लोग भी यहाँ पर कंप्लीटली फेस आउट नहीं हुए हैं कोल को लेकर, कंप्लीटली यहाँ पर उन्होंने कोल को बंद नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, कोल अगर हम इसको कोल को फेस डाउन करते हैं तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप रहेगा और ये सही भी रहेगा, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट निकल कर आया है हमारे union environment minister Bhupendra Yadav ji के थ्रू। तो इसके बारे में आपको एक आइडिया रख लेना है। और फिर उसके बाद यहाँ पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ के बारे में चर्चा हुई है, जो कि आप लोगों को काफ़ी बार मैंने बता दिया है और आप लोगों को पता भी है, सारी डिटेल्स, सारे नोट्स आपके पास प्रिपेयर रखे हुए हैं। तो कोप ट्वेंटी सिक्स की जो ये समिट है ये ग्लासगो के अंदर स्कॉटलैंड में हुआ था। ये सब चीज़ आपको क्लियर हो चुकी हैं। क्या क्या वहाँ पर डिस्कशन किया है मैंने डेली करंट अफेयर के वीडियो में दो से तीन बार कवर कर दिया है, The Hindu Newspaper में दो से तीन बार कवर कर दिया है। नाउ एक चीज़ और डिस्कस करेंगे, यहाँ पर बात की गई है कोल के बारे में। तो कोल एक इंपॉर्टेंट आपको ये मिनरल, ये एनर्जी रिसोर्स देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्योंकि जो मिनरल या फिर जो एनर्जी रिसोर्सेज हैं ये हमारे सिलेबस का पार्ट है। जीएस पेपर थ्री के अंदर यूपीएससी के सिलेबस में एक पूरा ऐसा टॉपिक ही दिया हुआ है। तो कोयला भी एक इंपॉर्टेंट है, कोई ऐसी मिनरल आती है न्यूज़ में या फिर कोई एनर्जी रिसोर्स आता है तो उसके बारे में आपको पढ़ना होता है। कोयले की बात करें तो कोयला आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला फॉसिल फ्यूल है, ठीक है। इसको हम लोग फ्यूल की तरह काफ़ी इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, इससे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर रहे हैं, स्टीम इंजन्स को चला रहे हैं, कोयले को बर्न करके काफ़ी सारे काम किए जा रहे हैं, ठीक है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है जो इलेक्ट्रिसिटी है कोयले से वो जनरेट करी जा रही है, इसको हम लोग थर्मल पावर भी कहते हैं। जब भी हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को बनाते हैं कोयले से उसको थर्मल पावर बोला जाता है। जो ये कोयला है आज के टाइम पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं, लगभग ये मिलियन सालों पहले एक तरीके से बड़ी बड़ी चीज़ें नीचे दफन होती हुई चली गई, बरी होती हुई चली गई, उसके ऊपर परत जमती हुई चली गई, तब हम लोग को आज के टाइम पर ये कोयला मिल रहा है। आपको मालूम होगा ना कोयले की माइनिंग होती है, खुदाई करने के बाद हम लोग यहाँ पर इस कोयले को निकालते हैं। इस वजह से यहाँ पर कोयले को एक बरीड सनशाइन बोला जाता है, क्योंकि ये पहले से ही दबा हुआ है, इसको खोद के निकाला जा रहा है, ठीक है। आज के टाइम पर जो कोयले के लीडिंग प्रोड्यूसर है वो आपको देखने को मिलेगा। अगर हम दुनिया भर में बात करें तो China, US, Australia, Indonesia, India, इन सभी जगह पर सबसे ज़्यादा कोयले का प्रोडक्शन होता है। उसके बाद कोयल प्रोड्यूसिंग एरिया भारत के अंदर कौन कौन से, तो भारत के अंदर रानीगंज, झारिया, धनबाद, बोकारो, ये सारी जगह आपको देखने को मिलेंगी जहां पर कोयले का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। इसके बारे में आइडिया रखना है। कोयला आपको चार टाइप्स का आपको ये चार प्रकार में देखने को मिलेगा। एक होता है एंथ्रेसाइट, दूसरा होता है बिटुमिनस, तीसरा होता है सब बिटुमिनस और चौथा होता है इग्नाइट, ठीक है। इसके बारे में आइडिया रखना है। अब आप कहोगे सबसे बेटर कौन सा होता है, तो इनकी रैंकिंग डिपेंड करती है कि इस कोयले के अंदर कितना कार्बन कॉन्टेंट है, ठीक है। कोई कोयला है, मान लो एक कोयले का पीस है, इसके अंदर जितना ज़्यादा कार्बन होगा उतनी ज़्यादा एनर्जी को प्रोड्यूस करेगा, उतना ज़्यादा अच्छा कोयला होगा। तो जितना ज़्यादा कार्बन होगा इसके अंदर उतना टॉप पर यह माना जाएगा। और ये एनवायरनमेंट के लिए खतरनाक है, आपको पता ही है कि हाँ कार्बन अगर एनवायरनमेंट में रिलीज़ होगा तो एनवायरनमेंट को तो पोल्यूट करेगा करेगा, साथ ही साथ ह्यूमन बींग्स के लिए काफ़ी हद तक ये नुकसानदायक होता है। ओके, देन उसके बाद आज के टाइम पर कोयले का बहुत सारा यूज़ होता है सॉलिड की फॉर्म में। हम लोग यहाँ पर कोक बनाते हैं, देन उसके बाद यहाँ पर कोक से आयरन्स में इस्तेमाल किया जाता है कोयले का, अदर मेटल्स में इस्तेमाल किया जाता है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें कोल जो लिक्विड फॉर्म में होता है इसका भी इस्तेमाल किया जाता है, कोल तार बनाया जाता है, ठीक है। कोल तार बनाने के बाद डाइस में इस्तेमाल किया जाता है, ड्रग्स में, परफ्यूम्स में भी इस्तेमाल किया जाता है। देन उसके बाद गैस की फॉर्म में भी इस्तेमाल करते हैं, तो इसके बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। गैस की फॉर्म में इंडस्ट्रीज़ के अंदर यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है कोयले को। तो कोयले के यूज़ बहुत सारे हैं, कोयला एक बहुत इंपॉर्टेंट एनर्जी रिसोर्स है हमारे लिए, इसके बारे में आपको एक आइडिया होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल है, यहाँ पर बात करी गई है इकॉनमी को लेकर। तो आर्टिकल जीएस पेपर थ्री इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। कुछ खास नहीं है, बताया यह गया कि जो अभी फेस्टिवल्स देखने को मिले, बहुत सारे लगातार त्यौहार निकले अभी जैसे जैसे त्यौहार बढ़े तो इसमें यहाँ पर डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है, प्लस सेल बहुत ज़्यादा बढ़ी है, काफ़ी कुछ बिक्री हुआ है। चाहे हम धनतेरस की बात करें, उसके बाद ही बात करें तो बहुत ज़्यादा बिक्री की वजह से जो इकॉनमी है वो काफ़ी तेज़ी से हमारी ग्रो हुई है, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट निकल कर आता है हमारे commerce industry textile minister Piyush Goyal साहब का। तो आर्टिकल में कुछ ज़्यादा दम नहीं है, यहाँ पर पढ़कर इसको हटा सकते हो। चलते हैं अगले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। देन उसके बाद एक आर्टिकल ये है चर्चा में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। Article GS paper three environment के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। बात की गई है जो नल्लामाला हिल्स हैं वहाँ पर टाइगर टूरिज्म अभी स्टार्ट हुआ है, इसको लेकर चर्चा की गई है। इस आर्टिकल में तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट दी गई हैं जो कि लंबे समय से हमने डिस्कस नहीं की हैं, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ तो पीवीटीजी है जिसको हम डिस्कस करेंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, आखिरकार ये क्या होता है। उसके बाद चेंचू ट्राइब के बारे में डिस्कस करेंगे, देन उसके बाद यहाँ पर नल्लामाला हिल्स के बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो अभी यहाँ पर क्या हुआ है, जो नल्लामाला हिल्स हैं इनको ओपन कर दिया गया है। अब यहाँ पर जो टूरिज़्म वगैरह है ये चलेगा और आप कह सकते हो यहाँ पर लगभग इसकी जो टूरिज़्म की स्टार्टिंग है वो सत्रह नवंबर से शुरुआत हो जाएगी। लगभग अगर कोई व्यक्ति जाता है तो उसका टिकट छियालीस सौ रुपये का लगने वाला है, प्लस उसके बाद यहाँ पर अगर दो व्यक्ति जाते हैं तो यहाँ पर पैसा बढ़ जाएगा, प्लस मतलब जितने लोग बढ़ते रहेंगे आ, पैसा बढ़ेगा डेफिनेटली, लेकिन यहाँ पर बार्गेनिंग भी अच्छी खासी हो जाएगी, यहाँ पर बार्गेनिंग की जा सकती है, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है जो कि खास हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब बात करते हैं नल्लामाला हिल्स के बारे में। सबसे पहले बार हमें डिस्कस करना है इस हिल्स के बारे में जो कि हमारे एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। एक सेकेंड रुको यार। तो ये जो हिल्स हैं इसके बारे में आपको नीचे यहाँ पर देखना है। Article G S paper three environment के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया। नल्लामाला फॉरेस्ट रिजर्व की बात करें तो खासकर ये लोकेटेड है कहाँ पर, नल्लामाला रेंजेस के ऊपर, ये ईस्टर्न घाट में ये रेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो एक हमारा टाइगर रिजर्व आता है जिसका नाम है अमराबाद टाइगर रिजर्व, ये भी आपको नल्लामाला हिल्स पर ही देखने को मिलता है। उसके बाद और भी यहाँ पर एक और टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा, ठीक है, जो कि यहाँ पर आप कह सकते हो इसी फॉरेस्ट रिजर्व का ही पार्ट है। तो बहुत सारे टाइगर रिजर्व भी आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। खासकर बात करें मैप में तो ये हिल कहाँ पर है, तो आपको ये जाना है इस वाले साइड पर, यहाँ पर आपको ये नल्लामाला हिल्स इस वाले एरिया पर ईस्टर्न घाट पर देखने को मिलेगा। जो खासकर ये वाले जो हिल्स आपको नज़र आ रहे हैं ना, जहाँ पर मैं इस प्रकार से लाइन बना रहा हूँ, ये नल्लामाला हिल्स हैं। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, यहीं के बारे में चर्चा की गई है। तो हिल्स के रिगार्डिंग बहुत सारे क्वेश्चंस आते आते हैं। आप देख पाओगे अनामलई के हिल्स के बारे में यूपीएससी ने पहले क्वेश्चन पूछा हुआ है, नीलगिरी हिल्स के बारे में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। तो ये इसी वजह से अगस्त्यमलई हिल्स के बारे में क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो इसी प्रकार से हिल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर नल्लामाला हिल्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में आपको एक आइडिया रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब क्या है, अ, अभी क्या है, इस हिल्स पर टूरिज्म वगैरह चालू हुआ, ये आप लोगों को पता चला। दूसरा हमने ये देखा है कि अगर आप लोग यहाँ पर जाते हो टूर करने के लिए, अ, तो यहाँ पर घुमाया जाएगा अच्छे से, इस पूरे पूरे फॉरेस्ट रिजर्व के अंदर घुमाया जाएगा। देन उसके बाद, अ, बहुत सारे जो लोकल ट्राइब है वहाँ की, जो ट्राइबल पीपल हैं, खासकर चेंचू ट्राइब, जो यहाँ पर आदिवासी लोग हैं, जो चेंचू ट्राइब जिसको बोला गया है, ये यहाँ पर क्या करेंगे, टूरिस्ट के साथ रहेंगे। टूरिस्ट के साथ रहने के बाद यहाँ पर उनको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते रहेंगे या फिर एक्सप्लेन करेंगे जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप होता है पीवीटीजी, इनके, इनका जो कल्चर होता है उसके बारे में एक्सप्लेन करते हैं लोगों को, जो भी लोग घूमने जाते हैं तो सारा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर देते रहते हैं जो भी हमारे चेंचू ट्राइब होता है। तो साथ ही साथ दृश्य देखते रहेंगे फॉरेस्ट रिजर्व का कि क्या क्या यहाँ पर चल रहा है, एनिमल्स को देखते रहेंगे और साथ ही साथ क्या होगा यहाँ पर क्या होगा कि जो चेंचू ट्राइब है वो और भी चीज़ों को लेकर गाइड करते रहेंगे। तो पहले मैं आपको यहाँ पर पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप के बारे में बताता हूँ, ये ट्राइबल ग्रुप क्या है जिसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो आर्टिकल जीएस पेपर टू के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। पीवीटीजी के बारे में ध्यान रखना, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप को पहले हम लोग पीटीजी बोलते थे, पीटीजी मतलब प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप, तो इसका नाम बदल दिया गया था बाद में, लगभग 2006 में सरकार ने इसको पीटीजी से पीवीटीजी बोला। तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर इसके नाम से समझ में आ रहा होगा वल्नरेबल, मतलब कि कुछ ऐसे ट्राइबल ग्रुप हैं जिनकी जनसंख्या बहुत कम है, जहाँ पर जो पॉपुलेशन है बहुत कम है। अब क्या है ना कि वो मतलब ग्रुप कहीं ना कहीं ख़त्म ना हो जाए, उस वो एक तरीके से काफ़ी खतरे में है, उसको यहाँ पर पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप बोला जाता है। नाइनटीन सेवेंटी वन में जो हमारी सरकार है उन्होंने लगभग बहुत सारे वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप को आइडेंटिफाई किया था, ठीक है, और उनको पीवीटीजी की कैटेगरी में डाला गया। लगभग उस समय 52 ग्रुप्स थे, लेकिन आज के टाइम पर बढ़ते बढ़ते seven zero five, sorry, seventy five PVTG हैं, मतलब पिछहत्तर पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स आज के टाइम पर आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स की जो आज के टाइम पर हमारी नंबरिंग है वो 705 है, इसमें से 75 जो ग्रुप्स हैं वो पीवीटीजी के अंडर में आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे ज़्यादा जो पीवीटीजी है वो ओडिशा के अंदर देखने को मिलता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सबसे ज़्यादा जो ट्राइबल ग्रुप्स है वो ओडिशा में ही पाए जाते हैं। अब यहाँ पर पता कैसे चलता है हम लोग किसी भी ग्रुप को पीवीटीजी में कैसे डालते हैं। सबसे पहली बात यहाँ पर क्या है कि उस ग्रुप के अंदर जो लोग हैं उनकी जनसंख्या लगातार कम हो रही है, ठीक है, तो वो वल्नरेबल कैटेगरी में आएंगे, या फिर लिटरेसी रेट काफ़ी कम है तो वल्नरेबल कैटेगरी में डाल दिया जाता है, या फिर यहाँ पर रिटन लैंग्वेज को लेकर बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो यहाँ पर उनको वल्नरेबल कैटेगरी में डाल दिया जाता है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तीसरी चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर चेंचू ट्राइब। तो ट्राइब के बारे में भी काफ़ी बार चीज़ें पूछी जाती हैं क्योंकि चेंचू ट्राइब ही सारी इन्फॉर्मेशन देता है टूरिस्ट को। तो जो चेंचू ट्राइब है आ, ये कौन होता है, तो ये एक तरीके से शेड्यूल ट्राइब के अंदर में आते हैं, Indian state of Andhra Pradesh में रहते हैं। नल्लामला हिल्स कहाँ पर, नल्लामला हिल्स कहाँ पर है, ये भी आंध्र प्रदेश के अंदर है, ये मैं आपको बताना भूल गया हूँ, ठीक है। तो ये जो चेंचू ट्राइब है ये बेसिकली आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका, ओडिशा यहाँ सभी जगह पर देखने को मिलेंगे। आ, लेकिन बहुत सारे जो चेंचू हैं वो नल्लामला फॉरेस्ट आंध्र प्रदेश में ही देखने को मिलते हैं, जहाँ कर जहाँ की बात ये हो रही है, ठीक है, नल्लामला फॉरेस्ट की बात हो रही है ना, तो आंध्र प्रदेश के अंदर है ये, और यहीं पर सबसे ज़्यादा आपको चेंचूज देखने को मिलते हैं, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। नाउ यहाँ पर जो चेंचू ट्राइबल पीपल है ये क्या करते हैं, ये हंटिंग करते हैं, गैदरिंग भी करते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर चेंचू लैंग्वेज बोलते हैं, और जो चेंचू लैंग्वेज होती है बेसिकली यहाँ पर एक द्रविडियन लैंग्वेज फैमिली होती है, द्रविडियन लैंग्वेज फैमिली का ही पार्ट है, इसके बारे में ध्यान रखना है। प्लस चेंचू ट्राइब होता है ये इंसान से इंटरेक्ट वगैरह करते रहते हैं, तो इसके बारे में आप लोग को एक आइडिया रखना है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। एक और आर्टिकल आता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगेन एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, अगेन जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के सेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा।
बात की गई है केसर ए हिंद के बारे में। ये जो आपको बटरफ्लाई नज़र आ रही है, इसके ऊपर काफ़ी सारे कलर्स दिख रहे हैं, ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर, इस वजह से इसको केसर ए हिंद बोला गया है। ये अरुणाचल की स्टेट बटरफ्लाई कहलाई जाएगी, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो अभी यहाँ पर ये जो बटरफ्लाई है केसर हिंद, इसके बारे में आपको इसका नाम ध्यान रखना है। तो अब यहाँ पर ये स्टेट बटरफ्लाई कहलाई जाएगी अरुणाचल प्रदेश की, ठीक है। देन उसके बाद क्या होगा, इस बटरफ्लाई को और ज़्यादा इंपॉर्टेंस वगैरह दी जाएगी। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर इसको केसर हिंद बोला गया है, इसके ऊपर इतने सारे कलर होने की वजह से। प्लस उसके बाद यहाँ पर इसका साइंटिफिक नेम क्या है, तो इसका साइंटिफिक नेम है टेनोपाल्पस इम्पेरियलिस। तो इसके बारे में आपको साइंटिफिक नेम के बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो बटरफ्लाई है लगभग ये 90 से लेकर 120 mm का इसका विंग स्पान होता है। उसके बाद लगभग छः राज्यों के अंदर पाई जाती है। ईस्टर्न हिमालयाज़ में भी यहाँ पर ये बटरफ्लाई पाई जाती है, इसके बारे में आपको एक आइडिया रखना है। प्लस ये जो बटरफ्लाई है Nepal, Bhutan, Myanmar, Laos, Vietnam, southern China तक यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आज के टाइम पर जो ये बटरफ्लाई है वो काफ़ी खतरे में है ऐसा बताया जाता है। लगभग यहाँ पर बहुत सारे जो हमारे एनवायरमेंटिस्ट हैं इनका कहना यह है कि अरुणाचल प्रदेश के बहुत कम एरियाज़ में बटरफ्लाई पाई जाती है और अगर हमने इसको बचाया नहीं तो आने वाले टाइम पर ये ख़त्म हो जाएगी पूरी तरह से, ये भी एक कंसर्न वाली बात है, ठीक है। अब ये सारी बात यहाँ पर आप देख पाओगे की गई। और जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो स्टेट कैबिनेट है, इन्होंने क्या करा था यहाँ पर इस पूरी चीज़ को हेड करते हुए ये बात बोली थी, जो केसर ए हिंद है ये एक स्टेट बटरफ्लाई कहलाएगी। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है अरुणाचल प्रदेश की यहाँ पर स्टेट बर्ड क्या है, तो यह बटरफ्लाई है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर state butterfly basically Arunachal Pradesh की स्टेट बटरफ्लाई कौन सी है वो इसका साइंटिफिक नेम ध्यान रखना, केसर ए हिंद भी बोला जाता है। और फिर इस आर्टिकल में पक्के टाइगर रिजर्व के बारे में चर्चा की गई थी, तो पक्के टाइगर रिजर्व के बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया। इस नोट्स को ओपन कर लेना, यहाँ पे आपको पक्के टाइगर रिजर्व के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। क्योंकि यहाँ पर जो पक्के टाइगर रिजर्व क्यों क्यों है चर्चा में, क्योंकि कैबिनेट मीटिंग हुई थी और ये जो मीटिंग है ये पहली बार जो ईटानगर है उससे बाहर हुई थी पक्के टाइगर रिजर्व के आसपास, तो आप कह सकते हो कि इसी वजह से यहाँ पर ये चर्चा में है। और यहीं पर इस मीटिंग के दौरान ही क्या हुआ, इस मीटिंग के दौरान ही यहाँ पर इस बटरफ्लाई के बारे में अनाउंसमेंट किया गया। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। उसके बाद यहाँ पर पेज नंबर नाइन पर काफ़ी सारे आर्टिकल हैं जो कि हमारे लिए बेकार हैं, पॉलिटिक्स से भरे हुए हैं, इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। पेज नंबर टेन पर एक ये वाला आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, लेकिन इस आर्टिकल को आज के एडिटोरियल पर कवर किया गया है, तो उस एडिटोरियल पर डिस्कस करेंगे आखिरकार के आज के टाइम पर ये क्या इशू चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने ये क्या काम किया है, इसको लेकर यहाँ पर जो ऑथर साहब हैं उन्होंने बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा है एडिटोरियल पर, तो उसको हम लोग वहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं, अभी फिलहाल इसको एडिटोरियल पर डिस्कस करेंगे। तो आ, कुछ और इंपॉर्टेंट आर्टिकल आते हैं, जैसे कि यहाँ पर बातचीत की गई है जो पंजाब बीजेपी है, मतलब कि जो बीजेपी लीडर्स हैं पंजाब के, इन्होंने यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ बातचीत करी है और एक मुद्दा रखा है कि करतारपुर कॉरिडोर को ओपन कर दिया जाए। ना क्वेश्चन ये है कि सर ये करतारपुर कॉरिडोर क्या होता है, ठीक है। तो करतारपुर कॉरिडोर को खोल दिया जाए, लगभग गुरु पर्व से पहले इसको ओपन कर दिया जाए। गुरु पर्व उन्नीस नवंबर को देखने को मिलेगा, तो उन्नीस नवंबर से पहले ओपन करने की बातचीत की गई है।
अब आप कहोगे इसको बंद कब किया गया था? तो करतारपुर कॉरिडोर को बहुत पहले बंद कर दिया गया था मार्च 2020 के आसपास। क्यों? उस समय कोरोना काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा था, इस वजह से यहाँ पर बंद किया गया था। अब उसको रीओपन करने की डिमांड उठ रही है, आप लोग को ध्यान रखना है। नाउ करतारपुर कॉरिडोर के बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। करतारपुर कॉरिडोर ना कनेक्ट करता है दो गुरुद्वारे को, एक गुरुद्वारा जो कि पाकिस्तान के अंदर है और एक गुरुद्वारा जो कि इंडिया के पंजाब वाले स्टेट में है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। पंजाब के अंदर जो गुरुद्वारा है जिसका नाम है देरा, देरा बाबा नानक श्राइन, ये आपको ध्यान रखना है। कहाँ पर है ये? ये गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। और पाकिस्तान के अंदर जो है वो है दरबार साहिब गुरुद्वारा, ठीक है, ये वहाँ पर नारोवल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। तो इन दोनों को ये कनेक्ट करता है ये कॉरिडोर, इसी वजह से इसको हम लोग करतारपुर कॉरिडोर बोलते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर और क्या चीज़ हैं, और यहाँ पर चीज़ें यह हैं कि देखो ये जो कॉरिडोर है इसको बनाया गया था तो हम लोग अपने गुरु नानक देव जी की जो फाइव फिफ्टी यानी कि पाँच सौ पचासवीं बर्थ एनिवर्सरी है उसको सेलिब्रेट करते हुए हम लोगों ने इस कॉरिडोर को बनाया था, ध्यान रखना है इसके बारे में। तो गुरु नानक देव जी बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं और आप कह सकते हो यहाँ पर सिखिज़्म के फाउंडर हैं, तो इसी वजह से यहाँ पर इस कॉरिडोर को बनाया गया 12 नवंबर 2019 में। करतारपुर कॉरिडोर लगभग आज के टाइम पर आप देख पाओगे दो एरियाज को कनेक्ट करता है, मैंने आपको बता दिया क्यों, क्योंकि जो करतारपुर गुरुद्वारा है ना बेसिकली यहाँ पर गुरु नानक देव जी ने लगभग अपने जो 18 साल थे वो स्पेंड किए थे, जो लास्ट के 18 साल थे वो अपने स्पेंड किए थे, इसी वजह से ये करतारपुर गुरुद्वारा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और उसी वजह से यहाँ पर ये जो कॉरिडोर है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मैं आप लोग को इसका लोकेशन दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये चेंजू ट्राइब वगैरह के बारे में चर्चा की गई थी, तो मैंने वो पिक्चर्स भी आपको शेयर कर दी हैं टेलीग्राम पर। ये आप देख पाओगे ये मैप हो गया इंडिया का, और इंडिया के मैप में ये जो ऊपर वाला हिस्सा आप लोग को यहाँ पर नज़र आ रहा है, पंजाब के बॉर्डर वाला जो हिस्सा नज़र आ रहा है, ये आप कह सकते हो ये रहा बॉर्डर, ठीक है। इधर आपको रवि रिवर देखने को मिलेगी, इधर इधर की साइड आपको पाकिस्तान देखने को मिल जाएगा। ये इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है, ठीक है। अब यहाँ पर इधर पाकिस्तान है। अब क्या है, यहाँ पर बॉर्डर पे ही जस्ट आप देख पाओगे यहाँ पर बॉर्डर के पास में ही यहाँ पर ये पूरा कॉरिडोर बनाया गया है जिसको करतारपुर कॉरिडोर बोला जाता है। ये आपको करतारपुर देखने को मिलेगा, इधर नीचे आपको डेरा बाबा नानक देखने को मिलेगा। तो इन दोनों एरिया को कनेक्ट करता हुआ यहाँ पर एक करतारपुर कॉरिडोर है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसके बारे में कन्फ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। देन उसके बाद एक आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा। यहाँ पर कुछ खास चीज़ें नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। जो पॉटर्स हैं, पॉटर्स कौन होता है? कुम्हार, जो कि मिट्टी से सामान बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे क्ले गिडल बनाए जाते हैं, मतलब कि मिट्टी के तवा वगैरह बनाया जाता है, लेकिन वो तवा वगैरह काफ़ी टूट जाता है। इसको पकाते हैं जब भट्टे के अंदर ना, किल के अंदर, किल क्या बोला जाता है? भट्टे को बोला जाता है। तो अब इसको पकाते हैं तो फिर वो टूट जाते हैं, बेकार से हो जाते हैं। तो अभी यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें मॉडिफाई करी गई हैं, यहाँ पर उसके ऊपर काम भी चल रहा है, रिसर्च भी चल रहा है कि किस प्रकार से हम लोग काम करें कि यहाँ पर ये टूटे भी ना और काम भी एफिशिएंटली हो जाए, प्लस पोल्यूशन भी कम से कम हो, ये यहाँ पर फोकस रखा जा रहा है, ठीक है। फ्यूल जो आज के टाइम पर यूज़ किया जाता है उसको कम से कम यूज़ किया जाए, क्योंकि हम लोग फ्यूल के तौर पर अगर हम बात करें तो हम लोग काफ़ी सारा जो है एक तरीके से स्टबल वगैरह इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो अभी क्या मेन फोकस है, मेन फोकस यही है कि हम लोग क्या कर सकें, लगभग यहाँ पर जो भी हम लोग मिट्टी के सामान बना रहे हैं, मिट्टी के बर्तन बना रहे हैं खासकर, तो उसको बचाया जा सके, ठीक है, क्योंकि ये पकाते समय काफ़ी तक टूट जाते हैं, बेकार हो जाते हैं। तो इसके ऊपर रिसर्च वगैरह के ऊपर काम चल रहा है। कुछ खास आर्टिकल एज अ एग्जाम, मतलब एग्जाम के पर्सपेक्टिव से कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके बारे में बस आप लोग एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो। आगे बढ़ते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पर एक आर्टिकल है, अभी क्या है, यूएस और चाइना के दोनों के लीडर के बीच में बातचीत होने वाली है। जो बाइडन और जी जिनपिंग दोनों कल बातचीत करेंगे, एक वर्चुअल समिट में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बातचीत होगी कल। और यहाँ पर देखेंगे हम लोग क्या-क्या डिस्कशन होने वाला है। तो खासकर बोला यह जा रहा है दोनों कंट्रीज़ के बीच में चार पांच बातें तो होने वाली हैं, जिसको लेकर इस पूरे आर्टिकल में चर्चा की गई। मैं आप लोगों को डायरेक्टली टू द पॉइंट बात बताता हूँ कि एग्जैक्टली क्या-क्या बोला गया है। जो ट्यूसडे में समिट होगा, यहाँ पर बोला जा रहा है कि आ, क्या-क्या फोकस रखने वाले हैं। जो बाइडन पहली चीज़ के ऊपर ये फोकस रखेंगे, देखो पॉसिबिलिटी ये होगी जो हमारे कॉन्सुलेट होते हैं, ठीक है, जैसे एम्बेसी होती है, एम्बेसी प्रकार के ही छोटे-छोटे कॉन्सुलेट्स बने होते हैं, एम्बेसी एक होती है, ठीक है। अब लेकिन एम्बेसी के, एम्बेसी की तरह यहाँ पर छोटे-छोटे कॉन्सुलेट्स भी बने होते हैं, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। जो कॉन्सुलेट्स होते हैं ये बंद कर दिए गए थे चाइना के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के टाइम के ऊपर, टाइम के समय पर। तो अभी क्या है, जो बाइडन इसको वापस से रीओपन कर सकते हैं, ये चर्चा की गई है। देन उसके बाद बाइडन यहाँ पर बहुत सारे कंसर्न उठाने वाले हैं, जैसे कि ताइवान को लेकर, क्योंकि चाइना और ताइवान के रिलेशन काफ़ी ख़राब हैं। चाइना बार बार यहाँ पर ताइवान को अपना पार्ट बताता है, ताइवान कहता है नहीं हम लोग इंडिपेंडेंट हैं, हम लोग अलग हैं। तो चाइना ने यहाँ पर पूरी पूरी पॉसिबिलिटी कि ताइवान के ऊपर कब्जा करे, तो इनका इशू काफ़ी चर्चा में रहता है। तो यूएस यहाँ पर यह वाला इशू उठाने वाला है। दूसरा जिंजियांग वाला इशू उठाने वाला है। चाइना के अंदर एक प्रोविंस है, एक जगह है जिंजियांग, जहाँ पर बहुत सारा ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है, जैसे कि वहाँ पर उइगर मुस्लिम्स रहते हैं, उनको बहुत बुरी तरह से ट्रीट किया जाता है, उनके ऊपर काफ़ी अत्याचार हो रहा है, उनके लिए अलग से कैंप बना रखे हैं, काफ़ी अत्याचार हो रहा है। तो इस वजह से यहाँ पर यह वाला कंसर्न यूएस उठा सकता है। दूसरा हांगकांग से काफ़ी रिलेशन ख़राब रहते हैं चाइना के, ये वाला कंसर्न उठा सकता है। तो ये कुछ कंसर्न्स उठाए जा सकते हैं, जिसको बोला गया है जो जी जिनपिंग है वो हमेशा नकारेगा ही। जी जिनपिंग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इसको एक तरीके से रोकने ही वाले हैं कि यहाँ भाई ये जो कंसर्न उठाए जा रहे हैं इसको रोका जा सके, ठीक है, उसके अगेंस्ट में रहने वाले हैं। तो ये कुछ मुद्दा देखने को मिलेगा। कुछ खास ऐसी चीज़ें नहीं है जो कि नई चीज़ हम लोग को आज जानने को मिले। तो नई चीज़ होती तो डेफिनेटली उसको डिटेल में पढ़ते। अभी फिलहाल जो भी छोटी छोटी चीज़ें मैंने आप लोग को बता दी हैं। अब जब इसकी मीटिंग होगी, जो इनका वर्चुअल समिट है जब होगा, उसके बाद फिर से ये आर्टिकल आएगा, तो एग्जैक्टली क्या क्या बातचीत की गई है वो निकल कर आएंगी, तो वो हमें डिस्कस करना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। अभी एक प्रोडिक्शन करना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ेंगे, फिर आज मंडे है, मंडे में क्या होता है, बिजनेस सेक्शन नहीं आता, इकोनॉमी का कोई भी आर्टिकल नहीं आता है, मनी वाइज का पेज आता है, ये कुछ खास नहीं होता, ठीक है, इसको हमें नहीं डिस्कस करना है। उसका बाद स्पोर्ट्स सेक्शन पर आते हैं, तो स्पोर्ट्स सेक्शन में कोई भी बड़ी खबर नहीं है। एक बड़ी खबर यही है कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है, आप देख पाओगे ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर इस वर्ल्ड कप को जीत लिया है फाइनली, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग डायरेक्टली अपने एडिटोरियल पर, देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को।
तो बेसिकली आज हमारे लिए चार EditorialAnalysis बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला EditorialAnalysis अफगान को लेकर डिस्कस किया गया है, जो अभी दिल्ली डिक्लेरेशन हुआ है, डिस्कस करेंगे दिल्ली डिक्लेरेशन क्या है, क्या बातचीत हुई है, प्लस ऑथर ने क्या यहाँ पर बोला है। उसके बाद दूसरा EditorialAnalysis बात करता है मॉइस्ट अटैक के बारे में। अभी हमने देखा मॉइस्ट अटैक यहाँ पर हुआ, ठीक है, सॉरी मॉइस्ट को मारा गया, मॉइस्ट अटैक कर रहा हूँ, काफ़ी सारे जो नक्सलवादी हैं उनको मारा गया महाराष्ट्र पुलिस के थ्रू, तो इसके बारे में चर्चा की गई है, कल हमने डिटेल में डिस्कस किया था। उसके बाद जो ये दो EditorialAnalysis हैं बिल्कुल बेकार है, इनको आप लोग यहाँ पर स्किप कर सकते हो पूरा का पूरा। दो आर्टिकल ये आपको देखने को मिलेंगे। ये EditorialAnalysis बात करता है यहाँ पर किसको लेकर, सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम को लेकर, कि यहाँ पर ये किस प्रकार से काम कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम ने काफ़ी सारी गलतियाँ करी हैं, वो यहाँ पर ऑथर ने समझाया है। इसके बाद यहाँ पर इस आर्टिकल में डिस्कस किया गया है कि किस प्रकार से आज के टाइम पर साइबर बुलिंग को रोका जा सकता है। आज के टाइम पर साइबर बुलिंग एक बहुत बड़ा कंसर्न बन चुका है, जो कि बच्चों के लाइफ में काफ़ी बड़ा अफेक्ट डाल रहा है, डिजिटली काफ़ी हद तक वॉयलेंस क्रिएट कर चुका है। तो इससे हम लोग कैसे बच सकते हैं, ये यहाँ पर ऑथर ने समझाया है। तो चार EditorialAnalysis इंपॉर्टेंट है, इनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहला EditorialAnalysis बात करता है striding back into the Afghan theatre. देखो जो अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान के अंदर आपको मालूम होगा 15 अगस्त की बात है, तालिबान ने पूरी तरह से कंट्रोल पा लिया था। तालिबान ने यहाँ पर अफगानिस्तान के ऊपर पूरी तरह से कब्जा किया। वहाँ के जो प्रेसिडेंट थे अशरफ गनी, वो यहाँ से भाग निकले। ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है, जो कि हमारे लिए आ, मतलब ऐसी है जो कि हम मतलब कि जब ये चर्चा में था ना, मैं तो कह रहा हूँ रोज़ हमने डिस्कस किया है, एक महीने से ज़्यादा हमने डिस्कस किया है इसको, है ना। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ इसके बारे में। तो अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा हुआ, ये सारी चीज़ें आपको पता है कि 15 अगस्त में यहाँ पर हमने देखा पूरी तरह से कब्जा हुआ, यूएस यहाँ पर अफगानिस्तान से बाहर निकला, अशरफ गनी यहाँ से जो उस समय प्रेसिडेंट हुआ करते थे वो भागे। अब क्या है, अब वहाँ पर तालिबान से बहुत सारी कंट्रीज़ अपने रिलेशंस को मेंटेन कर रही हैं, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज़ रिलेशन को मेंटेन नहीं कर रही हैं। उसमें से इंडिया भी है, इंडिया ने ज़्यादातर फोकस नहीं रखा है, इंडिया ज़्यादातर एंगेज नहीं हुआ है अफगानिस्तान के साथ। तो अभी क्या करना पड़ेगा, हम लोग को ज़्यादा एंगेज होना है अफगानिस्तान के साथ, क्योंकि हमारी नेबरिंग कंट्री है, प्लस हमारा एक इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी बहुत ज़्यादा है अफगानिस्तान के अंदर। हमने बहुत ज़्यादा करोड़ों रुपया खर्चा है अफगानिस्तान के अंदर, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि हम लोग अपने रिलेशंस को मेंटेन करके रख सकें। प्लस एक मुद्दा ये भी आता है कि अफगानिस्तान के अंदर क्राइसिस काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं, तो एक मानवता के पर्सपेक्टिव से देखें तो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस वहाँ पर लोग, वहाँ पे हम लोग को हमें प्रोवाइड करवाना चाहिए काफ़ी ज़्यादा, वो यहाँ पर ऑथर ने मेंशन किया है। तो पहले मैं आप लोग को दिल्ली डिक्लेरेशन के बारे में बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पर चर्चा की गई है दिल्ली डिक्लेरेशन में जो बहुत सारी कंट्रीज़ के एन एस एज आए हैं उन्होंने क्या-क्या डिस्कशन किया, यहाँ से लेकर यहाँ तक दिल्ली डिक्लेरेशन के बारे में चर्चा की है। तो मैंने इसको एक सिंपल से नोट्स के फॉर्म में आपको यहाँ पर बता देता हूँ। हाँ, ये जो EditorialAnalysis है ये article G S paper two international relations के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो हाल ही में क्या हुआ है, दिल्ली रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग देखने को मिला। ये पूरा जो डायलॉग, ये जो पूरी मीटिंग हुई है, इसके ऊपर जो चर्चा की गई है वो एक टॉपिक लिया गया है अफगानिस्तान, इसके ऊपर डिस्कशन हुआ। नाउ यहाँ पर जो मीटिंग थी पूरी, यहाँ पर ये एन एस एस की मीटिंग थी, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की। यहाँ पर भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे अजीत डोभाल साहब, प्लस और भी बहुत सारी कंट्रीज़ को हम लोगों ने इन्वाइट किया था कि भाई आओ आकर दिल्ली बैठो, और बैठने के बाद यहाँ पर बातचीत होगी। देखो मुद्दा क्या लिया गया, अफगानिस्तान के अंदर कि किस प्रकार से हम लोग ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस को प्रोवाइड करवा सकते हैं, कि किस प्रकार से लोगों की मदद कर सकते हैं, यहाँ पर ये फोकस रखा गया था। क्योंकि आज के टाइम पर अफगानिस्तान के अंदर क्राइसिस बहुत ज़्यादा है, भुखमरी काफ़ी बढ़ चुकी है, पैसा है नहीं। मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ कि लोग क्या कर रहे हैं, अपने बच्चों को वहाँ पर बेचा है लोगों ने खाना खाने के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर सिचुएशन जब क्रिएट हो रही है तो एक ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देने की बातचीत की गई इस मीटिंग के अंदर, इसी के ऊपर मेन फोकस रखा गया है। देन उसके बाद यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि हमने कौन कौन सी कंट्रीज़ को इन्वाइट किया था। भारत ने अब आप कह सकते हो पाकिस्तान को बुलाया, पाकिस्तान के साथ साथ ईरान को बुलाया, तजिकिस्तान को बुलाया, उज़्बेकिस्तान को बुलाया, तुर्कमेनिस्तान को बुलाया, रशिया चाइना को भी बुलाया, लेकिन सारी कंट्री नहीं आई। इसमें से कौन कौन सी कंट्री नहीं आई थी? पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र नहीं आए, चाइना नहीं आया, और पाकिस्तान ने तो सीधा सीधा मना कर दिया था कि भाई हम नहीं आने वाले। चाइना यहाँ ने यहाँ पर डायरेक्टली मना तो नहीं किया। चाइना की बात करें तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि हमारे यहाँ बहुत सारी मीटिंग्स वगैरह चल रही हैं आज के टाइम पर, तो हमारा शेड्यूल काफ़ी बिजी है, दैट इज़ वाई हम लोग नहीं आ पाएंगे। लेकिन बाकी जो रशिया आया उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारी कंट्रीज़ के जो एक तरीके से नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे, चाहे वो तजिकिस्तान के हों, उज़्बेकिस्तान के हों, तो ये सारे सिक्योरिटी एडवाइज़र भारत आए थे। इनके इन्होंने यहाँ पर सब डिस्कशन किया और इसकी इंपॉर्टेंट भी है, मतलब कि इसका एक इंपॉर्टेंस भी है, ज़रूरत भी थी। ज़रूरत क्या थी? क्योंकि अफगानिस्तान में क्राइसिस काफ़ी बढ़ गए। मैंने आप लोगों को बताया कि आतंकवाद वगैरह भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। ऐसा नहीं है कि क्राइसिस बढ़ रहे हैं, आतंकवाद वगैरह भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। तो ज़रूरत है कि हम लोग वहाँ पर चीज़ों को स्टेबल करें, सिक्योरिटी वहाँ पर मेंटेन करें। तो यहाँ पर क्या क्या डिस्कशन हुआ, अब हाईलाइट्स डिस्कस करेंगे इस डिक्लेरेशन के अंदर क्या क्या बातचीत हुई। पहली बातचीत यहाँ पर हुई है सिक्योर और स्टेबल अफगानिस्तान। अफगानिस्तान को पूरी तरह से सिक्योर बनाया जा सके, स्टेबल बनाया जा सके, जो वहाँ पे क्राइसिस है वहाँ पर उनको शांत किया जा सके, प्लस उसके बाद वहाँ पर जो आतंकवाद है उसको काउंटर कर सके। जो आतंकवाद है उसकी निंदा की जा रही है और साथ ही साथ वहाँ पर आतंकवाद को ख़त्म करने की बातचीत की गई है। अफगानिस्तान को हमने बार बार बोला है कि भाई अपने कंट्री को ऐसी कंट्री मत बना देना जो कि टेररिस्ट के लिए एक हेवन बन जाए, टेररिज्म काफ़ी बढ़ जाए वहाँ पर। अफगानिस्तान से बार बार हम लोग ये बात बोलते हैं, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान देना है। देन उसके बाद हमने यहाँ पर एक फोकस रखा कि जो अफगानिस्तान के अंदर लोग हैं उनके फंडामेंटल राइट्स को इंश्योर किया जाए। आज के टाइम पर वहाँ पर जो बहुत सारी वेमेंस हैं वो बहुत बुरी तरह से सफ़र कर रही हैं, तो उनके rights of women, rights of children, rights of minority, rights of communities, ये सारे वॉलेट ना हो, इसके ऊपर हमें फोकस रखना है, ये हमने यहाँ पर डिस्कस किया। देन उसके बाद यहाँ पे बोला हम लोग को असिस्टेंस प्रोवाइड करवाना है, बिल्कुल भी किसी के अंदर भेदभाव नहीं करना है, इक्वली असिस्टेंस प्रोवाइड करवाना है। प्लस उसके बाद सारी कंट्रीज जिनके बीच में बातचीत हुई है उन्होंने डिस्कशन किया कि हम लोग को साथ में मिलकर आतंकवाद से भी लड़ना होगा, चाहे वो रेडिकलाइजेशन हो, चाहे वो एक्सट्रीमिज्म हो, चाहे वो सेपरेटिज्म हो, तो इस प्रकार के जो आतंकवाद है उससे लड़ना है। प्लस जो ड्रग ट्रैफिकिंग होती है, ड्रग की तस्करी होती है, इससे भी लड़ना है, ये यहाँ पर फोकस रखा गया। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद और क्या बोला गया, अब देखो यहाँ पर रिस्पांस क्या था, तो इंडिया ने ये सारी बातें बोली थी कि भाई हाँ ये काम करना है हम लोग को, यहाँ पर सिक्योरिटी को मेंटेन करना है, स्टेबल को मेंटेन करना है, जितनी बातें बताई मैंने इंडिया ने ये बात रखी। लेकिन अब दूसरी कंट्रीज का क्या कहना था, क्या कहना था, रशिया ने क्या कहा, रशिया ने बोला यहाँ पर जो भी ये बातचीत हो रही है ये कॉम्प्लिकेट नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान और चाइना तो आए ही नहीं थे, उज़्बेकिस्तान तुर्कमेनिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे इन्होंने जो आतंकवाद वर्ड है इसके बारे में कहीं पर भी मेंशन ही नहीं किया। तो यहाँ पर इंडिया की तरफ से ही काफ़ी सारे ठोस मुद्दे उठाए गए थे, ये आप लोग देख पाओगे। प्लस उसके बाद अफगानिस्तान के अंदर शांति बनाने के लिए और भी ग्रुप्स आज के टाइम पर काम कर रहे हैं, जैसे कि ट्रॉयका प्लस मीटिंग हुई थी, आपको मालूम होगा अफगानिस्तान के ऊपर रशिया, यूएस, चाइना, पाकिस्तान, इनका ग्रुपिंग आपको देखने को मिलेगा, जिन्होंने अफगानिस्तान के पीस प्रोसेस के ऊपर बातचीत करी। देन उसके बाद मॉस्को फॉर्मेट हुआ था, अभी हाल ही में आपने देखा है मॉस्को फॉर्मेट भी अफगानिस्तान को लेकर हुआ था और इसको सेटअप किया है रशिया ने ताकि हम लोग अफगानिस्तान के अंदर पीस और स्टेबिलिटी को मेंटेन कर सकें। और यहाँ पर आप कह सकते हो मॉस्को फॉर्मेट को बहुत पहले ही बनाया गया था, लेकिन आज के टाइम पर इसके अंदर Russia, India, Afghanistan, Iran, China, Pakistan ये देखने को मिलेंगी कंट्रीज़ जो कि अफगानिस्तान के अंदर शांति बनाने के ऊपर फोकस कर रही हैं। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं जो कि मैंने अभी आप लोग को बताई हैं पूरा का पूरा दिल्ली डिक्लेरेशन के बारे में। देन उसके बाद अब हम बात करेंगे आज के टाइम पर परेशानियाँ क्या हैं। देखो जितने भी पार्टिसिपेंट्स आए इनके बीच में बातचीत हुई है, हमने ये देखा है कि ज़्यादातर पार्टिसिपेंट्स के जो रिलेशंस हैं वो काफ़ी अच्छे हैं तालिबान के साथ में। लेकिन इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया के ज़्यादा अच्छे रिलेशंस आपको देखने को मिलेंगे नहीं तालिबान के साथ में। तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं अपने रिलेशंस को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर इसमें हमारे ही काफ़ी सारे बेनिफिट ये देखने को मिलेंगे। ठीक है, इंडिया के जो पॉलिसी मेकर हैं आज के टाइम पर, आज के टाइम तक स्ट्रगल कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पर एक तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं कि हाँ भाई अफगानिस्तान के अंदर अब पूरी तरह से जो है तालिबान आ चुका है। हम लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, ये चीज़ हम लोगों ने देखी है, तो उसको हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। प्लस उसके बाद अभी यहाँ पर इन चीज़ को रिकग्नाइज़ भी करना पड़ेगा और तालिबान के साथ हम लोग को थोड़ा सा अप्रोचिंग बढ़ानी पड़ेगी। ठीक है, लगभग अभी तक तीन महीने हो चुके हैं, तालिबान का कंट्रोल हो गया है पूरी तरह से, लेकिन अभी तक क्या हुआ है, हम लोगों ने अपने रिलेशंस को अच्छे से मेंटेन नहीं किया है। तो यहाँ पर इंडिया को थोड़ा बहुत प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकती है, चैलेंजेस फेस करने को मिल सकते हैं अगर हम लोग ये काम नहीं करते हैं। तो अब हम लोग को इस चीज़ को एड्रेस करना होगा, क्योंकि पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान वो मिस्टेक नहीं दोहरा रहा, क्योंकि पाकिस्तान ने पहले की टाइम पर नाइनटीन नाइन्टीज़ के आसपास यहाँ पर अपने रिलेशंस को ख़राब किया था, लेकिन आज के टाइम पर वापस रिलेशन मेंटेन कर लिया है। पाकिस्तान ने रिकग्निशन दे दिया है तालिबान को और तालिबान के साथ आज के टाइम पर रिलेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। तो इंडिया की प्लेस की बात करें तो इंडिया ने अभी रिलेशन अच्छे नहीं किए हैं, तो लेकिन इंडिया को भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना है। यहाँ पर इंडिया को भी अपने थोड़े बहुत रिलेशंस को अच्छे करके चलना है। दूसरी बात इसमें क्या होगा, इंडिया ने काफ़ी हद तक इन्वेस्टमेंट कर रखा है, इसमें यहाँ पर इंडिया का इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी है। भारत ने काफ़ी सारा पैसा खर्चा है अफगानिस्तान के डेवलपमेंट के ऊपर, बहुत सारे हमने प्रोजेक्ट्स वहाँ पर लगाए हैं जो कि आज के टाइम पर अंडर कंस्ट्रक्शन भी हैं। काफ़ी सारा हमने करोड़ रुपया खर्चा है, तो उस पैसे को हमें वेस्ट नहीं होने देना है। तो उसकी वजह से हम लोग को तालिबान के साथ एक थोड़ा बहुत रिलेशन को मेंटेन करके रखना होगा। प्लस उसके बाद आज के टाइम पर जो क्राइसिस क्रिएट हुए हैं वहाँ पर, उसकी वजह से भी हम लोगों को तालिबान के अंदर, सॉरी अफगानिस्तान के अंदर जो लोग हैं उनको सपोर्ट करना होगा, ठीक है। यहाँ पे बोला गया इंडिया आज के टाइम पर कोशिश ये करेगा कि हम लोग फिफ्टी थाउजेंड टन्स जो वीट हैं वो भेज दें अफगानिस्तान को। और यहाँ पर एक अच्छा स्टेप भी है, ठीक है। और यहाँ पर क्या है कि तालिबान ने इंडिया का ये जो ऑफर है इसको वेलकम भी किया है, लेकिन क्या होगा यहाँ पर इंडिया को थोड़ा सा और ज़्यादा यहाँ पर स्टेप उसको बोल्ड कर देना चाहिए। इंडिया को यहाँ पर जो ये ऑफर है इसको और ज़्यादा बढ़ा देना चाहिए, प्लस उसके बाद थोड़े बहुत रिलेशंस को और ज़्यादा बढ़ा लेने चाहिए अफगानिस्तान के साथ में, ताकि हम लोग आगे भी अपने बेनिफिट्स भी देख सकें, प्लस यहाँ पर दूसरी तरफ भी अफगानिस्तान के अंदर जो क्राइसिस हैं उसको भी मेंटेन कर सकें। तो ये यहाँ पर ऑथर बोलते हैं। आई होप आपको ये आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो चुका है। उसके बाद जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो बात करता है एक तरीके से मौसम के बारे में। अभी आपको उसके बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल को हम लोग देखेंगे। एक आर्टिकल यहाँ पर यह है, बात की गई है क्रिएटिंग सेफ और डिजिटल स्पेस को लेकर। देखो यहाँ पर बोला गया है कि देखो जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है आज के टाइम पर यहाँ पर बहुत ज़्यादा साइबर बुलिंग वगैरह देखने को मिलती है, ठीक है। साइबर बुलिंग बहुत ज़्यादा होती है। क्या होता है, बहुत सारी फेक आईडीज़ बना ली जाती हैं, लोगों को हैरेस किया जाता है, खासकर बच्चे इसका अटैक काफ़ी ज़्यादा, मतलब बच्चे इसके शिकार काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं, ठीक है। हैरेस किया जाता है उनको और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट की जाती हैं, ठीक है। आप कह सकते हो कि एक ऑनलाइन आइडेंटिटी बना, एक ऑनलाइन आईडी बना ली जाती है, बिल्कुल सिमिलर की एक मतलब किसी, किसी, किसी व्यक्ति को हैरेस करना है तो उसकी तरह एक आईडी बना ली जाएगी, देन उसके बाद उसके सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वहाँ से निकाल कर आईडी में पोस्ट कर दिया जाएगा और बार बार उसको धमकियाँ दी जाएंगी, ब्लैकमेल किया जाएगा। तो इस प्रकार की चीज़ें ये देखने को मिलती हैं। या फिर जो साइबर बुलिंग है इसका यूज़ किया जाता है हैरेस करने के लिए, लोगों को एम्ब्रेस करने के लिए, जो उनकी वो फोटोज़ होती हैं, वीडियोज़ होती हैं, ऑनलाइन पोस्ट कर दी जाती हैं एस एम एस के थ्रू। तो यहाँ पर ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। तो ये जो साइबर बुलिंग है ये अपने आप में काफ़ी बढ़ चुका है, तो इसको रोकने के लिए क्या-क्या स्टेप उठा सकते हैं वो यहाँ पे बताया गया। लेकिन ये आर्टिकल चर्चा में क्यों है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, नवंबर के जो फर्स्ट थर्सडे होता है, नवंबर के महीने का जो पहला थर्सडे होता है, उस दिन हम लोग इंटरनेशनल डे अगेंस्ट वायलेंस और बुलिंग को मनाते हैं, ठीक है। आज के टाइम पर जो ये, ये वायलेंस और बुलिंग ज़्यादातर देखने को मिलेगा, ये स्कूल स्टूडेंट्स को लेकर देखने को मिलेगा। साइबर बुलिंग सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। यहाँ पर आप कह सकते हो मकसद ये है कि हम लोग क्या करें, हम लोग एक जागरूकता फैलाएं स्टूडेंट्स के अंदर, पेरेंट्स के अंदर और जो स्कूल कम्युनिटी है इनके मेंबर्स के अंदर, एजुकेशन अथॉरिटीज़ के अंदर एक जागरूकता फैलाई जाए, ताकि यहाँ पर जो ये online violence, online cyber bullying हो रही है इसको रोकने के ऊपर हम लोग काम कर सकें। इंडिया के अंदर लगभग सेवेंटी मिलियन, सेवेंटी वन मिलियन जो चिल्ड्रन हैं ये पाँच से ग्यारह साल के आपको देखने को मिलेगा, जिनके पास इंटरनेट का एक्सेस देखने को मिलेगा, चाहे वो उनके फैमिली मेम्बर्स के पास हो, मतलब माता पिता के फ़ोन है, किसी भाई बहन का फ़ोन है, उसके थ्रू यहाँ पर उनके पास इंटरनेट का एक्सेस आपको देखने को मिलेगा। और जो ट्वेल्व टू ट्वेंटी नाइन ईयर्स के लोग हैं वो और भी ज़्यादा हैं यहाँ पर जो कि इंटरनेट का यूज़ कर रहे हैं आज के टाइम पर, तो ये लोग काफ़ी हद तक शिकार बनते हैं। इनमें से भी जो बच्चे होते हैं वो ज़्यादातर शिकार बनते हुए नज़र आते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें स्कूल बंद हुए कोविड नाइन्टीन की वजह से, लॉकडाउन वगैरह लगे हैं, लॉकडाउन की वजह के से क्या हुआ है, लोगों का जो स्क्रीन टाइम है वो इंक्रीज़ हुआ है, फ़ोन्स पर लोग ज़्यादातर आपको बिजी देखने को मिलेंगे। काफ़ी हद तक ये टाइम बिताया है लोगों ने फ़ोन्स के ऊपर, लैपटॉप्स के ऊपर, टीवी के ऊपर।
स्क्रीन टाइम इंक्रीज़ हुआ है। इंटरनेट के ऊपर टाइम काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है कोरोना के टाइम पर। बहुत सारी रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि कोरोना के टाइम पर ही क्या हुआ है, जो साइबर बिलिंग है या फिर ऑनलाइन चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन है, ये काफ़ी हद तक बड़ा लोगों को हैरेस किया गया है ऑनलाइन, खासकर बच्चों को हैरेस किया गया है। ये चीज़ें के अंदर भी इंक्रीमेंट काफ़ी तेज़ी से देखने को मिला है, ठीक है। ये आप लोग देख पाओगे। इससे क्या होगा, इससे बच्चा का जो हेल्थ वगैरह है वो भी बर्बाद होगी, मेंटल हेल्थ भी काफ़ी हद तक बेकार होती हुई नजर आती है, बच्चे का जो वेलबींग होता है वो भी काफ़ी हद तक डाउन होता हुआ नज़र आ जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और एक डेटा पब्लिश हुआ था 2019 के अंदर, 144 कंट्री से ये डेटा लिया गया था, जहां पर बताया गया कि जो एक तरीके से स्कूल वायलेंस और ये जो साइबर बुलिंग वगैरह है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ती बढ़ी है बच्चों के अंदर, और बच्चों के अंदर इसका इंक्रीमेंट देखने को मिला है। काफ़ी हद तक बच्चे ही सफ़र कर रहे हैं इससे। और उसके बाद यहाँ पर बोला गया कि आज के टाइम पर हम लोग को इसको रोकना होगा, रोकने के लिए अलग अलग हम लोग स्टेप उठा सकते हैं, ये चीज़ों के यहाँ पर फोकस रखा गया है। आज के टाइम पर जो गर्ल्स हैं वो सबसे ज़्यादा शिकार बनती हैं इसकी, ऑनलाइन हैरेस करा जाता है उनको। और एक रिपोर्ट पब्लिश होती है एशिया पैसिफिक रीजन को लेकर, जहाँ पर पता लगाया गया कि लगभग 58% जो गर्ल्स हैं वो ऑनलाइन, उनको ऑनलाइन हैरेस किया गया है। मतलब बहुत सारी रिपोर्ट्स आ रही हैं जो कि एरिया वाइज बता रही हैं, जहां पर गर्ल्स को सबसे ज़्यादा अफेक्ट हुआ है इस पूरे के पूरे इंसिडेंट से, साइबर बुलिंग से। तो ये जो ऑनलाइन सेक्सुअल हैरासमेंट है, ये यहाँ पर आप कह सकते हो ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालता है, नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है बच्चों के मेंटल हेल्थ के ऊपर, बच्चों के वेलबींग के ऊपर। तो इसके ऊपर फोकस रखना है हम लोग को। इससे क्या होगा, बच्चे की क्वालिटी ऑफ लाइफ वगैरह सब बर्बाद हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये साइबर बुलिंग को ख़त्म करने के ऊपर एक बहुत बड़ा फोकस हमें रखना होगा। अब हम इस दिक्कत को कैसे रोक सकते हैं? इस दिक्कत को रोकने के लिए क्या करना पड़ेगा, टीचर्स को सामने आना पड़ेगा, स्कूल्स अथॉरिटीज़ को सामने आना पड़ेगा, एजुकेशनल अथॉरिटीज़ को सामने आना पड़ेगा। हमें क्या करना है, जो टीचर है यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। बच्चों को सिखाया जाएगा ऑनलाइन सेफ्टी के बारे में, ऑनलाइन सेफ्टी के बारे में पढ़ाया जाए, ठीक है। और इसी चीज़ के अंदर पेरेंट्स को इन्वॉल्व किया जाए ताकि पेरेंट्स और बच्चों सभी के अंदर एक अवेयरनेस क्रिएट हो जाए और वो यहाँ पर इस पूरे के पूरे ऑनलाइन बुलिंग से बच सकें। उसके बाद आ, क्या है यहाँ पर एक हम लोग क्या कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन बुकलेट आती है, इन्फॉर्मेशन बुकलेट आती है यूनेस्को की, इसको एनसीईआरटी के साथ पार्टनरशिप करने के बाद इसको लेकर आया जा सकता है। ये एक बहुत यूज़फुल हो सकता है। इसका इस्तेमाल करके हम लोग ये सिखा सकते हैं बच्चों को कि, कि किस प्रकार से ऑनलाइन सेफ्टी आपको रखनी है, किस प्रकार से साइबर बुलिंग वाली जैसे चीज़ों से बचना है। उसके बाद क्या है, यहाँ पर एक आपको देखने को मिलेगा सिमिलरली जो आज के टाइम पर बहुत बड़ा इफेक्ट देखने को मिलता है ऑनलाइन गेमिंग का। ऑनलाइन गेमिंग हो गया और साइको इमोशनल स्ट्रेस हो गया, ये ऑनलाइन बेसिस पर आपको ये देखने को मिलता है। आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा ये देखने को मिलेगा, बच्चों के अंदर सबसे ज़्यादा चल रहा है। तो यहाँ पर क्या है, इसको लेकर भी हम लोग क्या कर सकते हैं, एक अवेयरनेस फैला सकते हैं, पेरेंट्स को अवेयर कर सकते हैं, बच्चों के अंदर अवेयरनेस फैला सकते हैं कि आपको इन चीज़ों से दूर रहना है। प्लस यहाँ पर बता सकते हैं कि कैसे आप लोगों को इन चीज़ों से बचना है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन की वजह से काफ़ी हद तक ये ऑनलाइन बुलिंग बढ़ी है, तो हम लोग को अपने जो एफर्ट्स हैं उसको डबल कर देना है, खासकर ऐसे टाइम पर जब हम लोग यहाँ पर इस प्रकार की सिचुएशन में हो, जब ऐसा कोई सिनेरियो हो, जब हम लोग घर में हो, इंटरनेट काफ़ी तेज़ी से यूज़ हो रहा है, तो उस समय पर हमें अपने एफर्ट्स को डबल कर देना है, क्योंकि इसी टाइम पर ये जो क्राइसिस हैं ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। देन उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया है कि जो लर्नर्स हैं यहाँ पर उनको एक क्वालिटी एजुकेशन दिया जा सके। और भी यहाँ पर हम लोग काफ़ी तक सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग students, parents, school, education authorities को एंकरेज कर सकते हैं, एजुकेशनल कम्युनिटी के मेंबर्स को एंकरेज कर सकते हैं कि सब आप लोग इन सब चीज़ों के अंदर हिस्सा लो, सभी लोग मिलकर हिस्सा लो कि ऑनलाइन वायलेंस को रोकें हम लोग। तो ये मेन फोकस रखा गया है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। ठीक है, साइबर बुलिंग क्या होती है मैंने आप लोगों को बता दिया। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर किस प्रकार से सोल्यूशन लेकर आया जा सकता है वो ऑथर ने यहाँ पर समझाया। देन उसके बाद आते हैं आज के नेक्स्ट एडिटोरियल पर। यहाँ पे बात की गई है रूटीन मैटर और अ पनिशमेंट पोस्ट। यहाँ पर क्या है, देखो हमारे पास एक सिस्टम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कॉलेजियम सिस्टम। जैसे सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम सिस्टम होता है, ये जो कॉलेजियम सिस्टम होता है इसके अंदर पाँच मेंबर होते हैं, एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होता है, प्लस जो चार होते हैं वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस होते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस होते हैं। तो क्या है ना, ये सब मिलकर किसी भी जज को ट्रांसफ़र करने का काम करते हैं या फिर किसी भी जज को अपॉइंट करना है तो उसके लिए ये कॉलेजियम सिस्टम डिसाइड करता है। कॉलेजियम सिस्टम के बीच में डिस्कशन होता है, उसके बाद ही किसी जज का ट्रांसफ़र या फिर उसका अपॉइंटमेंट किया जाता है। लेकिन आज के टाइम पर हमने देखा है बहुत सारे जजेस का फालतू में ट्रांसफ़र हो चुका है, हालांकि उनके अंदर स्किल्स वगैरह भी हैं तब भी ट्रांसफ़र किया गया है और ऐसी जगह पर ट्रांसफ़र किया गया है जहाँ पर उन जजेस का कोई यूज़ है नहीं। तो इससे यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये रूटीन मैटर है या फिर पनिशमेंट पोस्ट है, या आपने पनिशमेंट पोस्ट दिया है, इसको लेकर सरकार को जवाब देना चाहिए, ये यहाँ पर ऑथर बोलते हैं। पहले मैं आपको लास्ट लाइन ऑथर की बताता हूँ। ऑथर ने यहाँ पे लास्ट में बोली है ये बिल्कुल सही समय सेंट्रल गवर्नमेंट को यहाँ पर स्टेप इन करना है और सारे डाउट्स क्लियर करने हैं। अब ऑथर के डाउट्स क्या क्या हैं पहले हम लोग उसको समझेंगे। पहले हम लोग इशू समझते हैं आज के टाइम पर इशू चल क्या रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम रिकमेंडेशन है, इन्होंने क्या करा, अभी जो चीफ जस्टिस है मद्रास हाई कोर्ट के जिनका नाम है संजीव बनर्जी, इनको क्या किया गया, इनको मेघालय कोर्ट में ट्रांसफ़र किया गया और मेघालय कोर्ट में ट्रांसफ़र करने की वजह से ये इशू बन चुका है। ठीक है, अब जो संजीव बनर्जी हैं इनके साथ साथ और भी बहुत सारे सीनियर जज हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट के, ठीक है, जिनका नाम दिया गया मुनेश्वर नाथ भंडारी, इनको भी यहाँ पर ट्रांसफ़र किया गया है। ठीक है, अब जब इनको ट्रांसफ़र किया गया तो इससे जो कंसर्न है वो काफ़ी बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। काफ़ी हद तक यहाँ पर ये चर्चा में आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर आप देख पाओगे जो चीफ जस्टिस हैं मद्रास हाई कोर्ट के जिन संजीव बनर्जी, इनको ट्रांसफ़र करने का पीछे का रीज़न कुछ नहीं पता, इनको बस खाली ट्रांसफ़र कर दिया गया। तो ये यहाँ पर एक एक तरीके से कंसर्न वाली बात है, आपको रीज़न भी तो देना चाहिए था, आपने रीज़न कोई दिया नहीं है। तो जस्टिस बनर्जी के बारे में अगर हम बात करें, इनको अपॉइंट किया गया था एज अ जज। पहले कैलकाटा हाई कोर्ट के अंदर जज थे, 22 जून 2006 में इनको एज अ जज अपॉइंट किया गया था। देन उसके बाद इनको चीफ जस्टिस बनाया गया मद्रास हाई कोर्ट का इकतीस दिसंबर 2020 में। आज के टाइम पर आप देख पाओगे यह वहाँ के चीफ जस्टिस थे, लेकिन क्या हुआ, बिना किसी प्रमोशन के यहाँ पर आप कह सकते हो जो इनका रिटायरमेंट है वो एक नवंबर 2023 को इनका रिटायरमेंट देखने को मिलेगा। लेकिन अभी फ़िलहाल क्या है, अभी दो साल इनके रिटायरमेंट को, लेकिन दो साल पहले ही यहाँ पर इनको मद्रास हाई कोर्ट से कहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया है, इनका ट्रांसफ़र कर दिया गया है मेघालय हाई कोर्ट के अंदर, ये यहाँ पे बताया गया। ठीक है, मेघालय हाई कोर्ट के अंदर बहुत कम जज हैं, आप देख पाओगे ना मेघालय हाई कोर्ट के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ चार जज देखने को मिलेंगे। जहाँ हालांकि जहाँ पे आज के टाइम पर ये काम कर रहे थे मद्रास हाई कोर्ट के अंदर, वहाँ पर लगभग पचहत्तर जज की स्ट्रेंथ देखने को मिलेगी, लेकिन मेघालय हाई कोर्ट के अंदर सिर्फ चार जज हैं, वहाँ पर ज़्यादा रोल इनका रहेगा नहीं।
अब इनको वहाँ पर ट्रांसफ़र किया गया है। तो आप लोग देख सकते हो ये अपने आप में एक कंसर्न वाली बात है, काफ़ी ज़्यादा चर्चा में ये रहता है। अब हमारे संविधान के अंदर जो आर्टिकल ट्रिपल टू है, आर्टिकल टू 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 जो हमारे संविधान का है, ये यहाँ पर बताता है कि किसी को कोई भी जज है उसको ट्रांसफ़र किया जा सकता है, चाहे वो इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस हो। चीफ जस्टिस को भी हम लोग एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये कौन सा आर्टिकल बताता है? वो आर्टिकल टू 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 बताता है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर एक चीज़ और है, अब क्या हुआ जस्टिस बनर्जी के केस में क्या हुआ है ना कि जो सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम सिस्टम है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, इन्होंने एडवाइस किया प्रेसिडेंट को, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पर जब भी आप लोग क्या करोगे, एक जज को ट्रांसफ़र करोगे तो उसके लिए कॉलेजियम सिस्टम काम करता है। कॉलेजियम सिस्टम के अंदर मैंने बताया एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है प्लस चार सीनियर मोस्ट जजेस हैं। इस सिस्टम के अंदर पाँच लोग होते हैं, ये पाँच लोग मिलकर डिसाइड करते हैं कि किस जज को ट्रांसफ़र करना है या फिर किस जज को अपॉइंट करना है। तो क्या करते हैं, एक रिपोर्ट तैयार करते हैं, ये रिपोर्ट यहाँ पर पहुँचाई जाती है हमारे प्राइम मिनिस्टर के पास में, फिर प्राइम मिनिस्टर एडवाइस देते हैं हमारे प्रेसिडेंट को, फिर फाइनली प्रेसिडेंट साइन करके चीज़ों को अपॉइंट करते हैं या फिर ट्रांसफ़र करते हैं। तो कहीं ना कहीं सेंट्रल गवर्नमेंट पूरी तरह से इन्वॉल्व है यहाँ पर। तो क्या हुआ, सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी यहाँ पर पूरी तरह से स्टेप उठाया है, इन्होंने एडवाइस दिया है प्रेसिडेंट को, तभी तो ये चीज़ें पॉसिबल हो पाई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि इस इस तरीके से ये लगता है कि जो हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट है और जो जुडिशरी है, दोनों का जो सोच है बिल्कुल सेम है। क्योंकि हाल ही में जो हमारे लॉ मिनिस्टर है किरेन रिजिजू, इन्होंने बोला चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यहाँ पर एक नया तरीका आप दिखा रहे हैं जुडिशरी के अंदर। तो इसी इनके रिस्पॉन्स में जो एक तरीके से आज के टाइम पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है एन वी रमन साहब, इन्होंने भी हमारे किरेन रिजिजू की तारीफ करी है जो कि लॉ मिनिस्टर हैं। तो मतलब क्या है, जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो जुडिशरी है, इनका दोनों का जो इंटेंशन है वो बिल्कुल सेम है। इन दोनों की जो यहाँ पर आप देख पाओगे सोच है वो बिल्कुल सेम मिल रही है। तो इन चीज़ों को देखते हुए क्या किया गया है, यहाँ पर जो जस्टिस बनर्जी हैं इनको ट्रांसफ़र किया गया। अब क्या है, अभी दो साल बचे हैं इनकी जॉब को और यहाँ पर इनको आपने ट्रांसफ़र कर दिया है, और वो भी आपने एक ऐसी जगह पर ट्रांसफ़र किया है जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको चार जजेस देखने को मिलेंगे, जहाँ पर इनका रोल कोई है नहीं। और अगर ट्रांसफ़र किया है तो उसके पीछे का रीज़न दो, ठीक है। अदरवाइज़ यहाँ पर इसको पनिशमेंट पोस्ट माना जाएगा कि आपने उनको पनिशमेंट दिया है, क्योंकि क्या है उनके स्किल्स वगैरह काफ़ी अच्छे थे। अब ऐसा तो कह नहीं सकते आपको लोग उनके स्किल्स खराब थे, चलो कह भी दिया तो वहाँ पर जाके वो काम करेंगे अच्छे से। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। तो उसी प्रकार से जो दूसरा मैंने आपको बताया, दूसरा केस भी हाईकोर्ट का यही देखने को मिला है। इसी प्रकार से दूसरी जगह पर भी लोगों को ट्रांसफ़र किया गया, ठीक है। तो यहाँ पर उसके पीछे के रीज़न नहीं बताए जा रहे हैं, सबसे बड़ी बात यह है। मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें और अलग से बताता हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली हम लोग जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से जो हमें कवर करना है, ठीक है। ये हमने देखा कॉलेजियम सिस्टम के अंदर दो हमने ये सारी चीज़ें हम लोगों ने अभी कवर करी हैं। देन उसके बाद यहाँ पर बोला गया कि जो ये कॉलेजियम सिस्टम है इसने ट्रांसफ़र कर दिया अभी यहाँ पर, अभी क्या है कि इससे होगा क्या, इससे मान लो यहाँ पर कोई हमने यहाँ पर जो चीफ जस्टिस हैं इनको हमने जब ये ट्रांसफ़र किया, इससे यहाँ पर आप लोग को बताना पहला ये चीज़ चाहिए था कि आपको एक रीज़न देना चाहिए था कि हाँ हमने इस वजह से इनको ट्रांसफ़र किया है, ठीक है। अदरवाइज़ यहाँ पर एक पनिशमेंट पोस्ट मानी जाती है कि आपने यहाँ पर उस व्यक्ति को पनिशमेंट दिया है, पनिशमेंट पोस्ट पर पहुँचा दिया है, ये यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि ऑथर साहब एक सवाल ये भी पूछ रहे हैं कि जब हमने बनर्जी का ट्रांसफ़र किया तो इनका जब ट्रांसफ़र कर रहे थे तो लगभग चार जजेस के साथ यहाँ पर कंसल्टेशन किया गया, बातचीत की गई, लेकिन वो क्या थे, वो कंसल्टी जजेस थे, मतलब कि वो एक तरीके से आप कह सकते हो कि ज़्यादातर जूनियर मोस्ट जजेस थे। तो यहाँ पर बोला गया कि आपको सीनियर जजेस से बात करनी चाहिए थी, सीनियर जजेस के साथ कंसल्टेशन करना चाहिए था, तो आपने जूनियर जजेस के साथ कंसल्टेशन क्यों किया, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी इसका जवाब भी देना है सरकार को। तो यहाँ पर इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें पूछी हैं, ठीक है। यहाँ पर बोला इन्होंने एक तरीके से यहाँ पर ये एक पनिशमेंट ट्रांसफ़र बोला गया है और एक पनिशमेंट ट्रांसफ़र ही कह सकते हैं इसको, रिवार्ड ट्रांसफ़र तो कह नहीं सकते। ये यहाँ पर ऑथर ने बोला है कि मान लो यहाँ पर कोई जज यहाँ पर सूटेबल नहीं है किसी हाई कोर्ट के लिए, तो वो दूसरी जगह पर कैसे सूटेबल हो सकता है। ये यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है ऑथर साहब ने कि आपने चलो दूसरी जगह पर अपॉइंट किया है, अगर वो यहाँ के लिए सूटेबल नहीं है तो वो दूसरी जगह पर कैसे सूटेबल होगा, ये चीज़ हम लोगों को बताओ। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए सरकार से क्वेश्चन पूछा गया कि ये सारे डाउट को क्लियर करो। आई होप आपको क्लियर हो चुका है, ये आर्टिकल समझ में आ चुका है, यहाँ पर ऑथर ने सारी चीज़ें लिखी हैं। उसके बाद आज का जो लास्ट आर्टिकल है वो ये वाला है। अब यार देखो टाइम 57 मिनट्स ऑलरेडी हो चुके हैं, एक घंटा होने वाला है। कहोगे इसको डिस्कस नहीं करोगे? नहीं करूँगा यार। <laughs> लेकिन क्या है ना, देखो इस आर्टिकल को करना क्या है, कल का एनालिसिस का जो पहला ही मतलब आर्टिकल तो हमने ये वाला डिस्कस किया था, मैं आज भी वही डिस्कस करने वाला था। और आप कह सकते हो कि देखो मैंने नोट्स प्रिपेयर कर रखे हैं, यही चीज़ें मैंने कल डिस्कस करी हैं, तो आप मेरे लिए इतना कर सकते हो यार, इतना सपोर्ट कर ही सकते हो कि कल का वीडियो का बिल्कुल शुरुआत देख लेना, बिल्कुल शुरुआत, ओपनिंग ओपनिंग लगभग चार पाँच मिनट में आपको ये आर्टिकल समझ में आ जाएगा। मैंने आपको माओइज्म के बारे में समझाया है कि किस प्रकार से जो ये नक्सलवाद है वो बढ़ता है, नक्सलवाद कैसे इंक्रीज होता है, मैं वही चीज़ें यहाँ पर बताने वाला था, बिल्कुल सेम चीज़ें बताने वाला था। तो मुझे आइडिया मतलब आ ही गया और साथ ही साथ मुझे याद भी आ गया कि कल हमने इसके बारे में डिस्कशन किया है, ठीक है। तो प्लीज़ यार कल वाला वीडियो देख लेना, इतना सपोर्ट कर ही सकते हो आप लोग। और वीडियो यहाँ पर काफ़ी लंबा हो जाएगा, एक घंटा क्रॉस कर जाएगा, मैं नहीं चाहता एक घंटा क्रॉस हो। आप लोग कल वाला वीडियो स्टार्टिंग का देख लेना और उसी मैंने स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को सारी चीज़ें, जो भी चीज़ें हैं, जो पूरा आर्टिकल है, पूरा आर्टिकल एज इट इज़ ही समझाया है। इस वजह से मैंने पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल ले लिए थे, ठीक है। अगर इस पर टाइम वेस्ट कर देते ना तो फिर आगे वाले आर्टिकल और ज़्यादा लंबा खिंचता, इस वजह से मैंने पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल को कवर किया। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।